Hello everyone, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. बच्चों, आज इस वीडियो में हम लोग फिफ्थ क्लास ईवीएस का एक सैम्पल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले हैं। ये केवीएस पीरियोडिक टेस्ट सेकंड का क्वेश्चन पेपर है। अब क्योंकि अगले कुछ दिनों तक हम लोग प्राइमरी क्लासेस को ही डिस्कस करेंगे, यानी कि class third, fourth and fifth के जो चारों सब्जेक्ट्स हैं, इंग्लिश, हिंदी, मैथ्स, ईवीएस, उनके PT2 के क्वेश्चन पेपर्स आप लोगों को दिखाए जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि सभी केवीज़ में एग्जाम्स जो हैं प्राइमरी क्लासेस के, यानी कि फर्स्ट टू फिफ्थ के, वो ऑनलाइन ही होंगे। ओके, अब ऑनलाइन एग्जाम में आप जानते हैं एमसीक्यूज बहुत ज़्यादा होते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, जो कि चैप्टर के बीच से बनते हैं। ऑब्वियसली हर चैप्टर के एंड में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस दिए नहीं होते हैं एनसीईआरटी में। तो उसके लिए आपको क्या करना है, जितने भी आपके सब्जेक्ट्स हैं उनके सभी चैप्टर्स की जो क्विजेज हैं उसको एक बार आप ज़रूर देख लेंगे। ओके, बाकी क्वेश्चन पेपर्स प्रीवियस ईयर के भी है, वहाँ से आप थोड़ा सा आइडिया ले सकते हैं और रिवीजन के लिए हम लोग सैम्पल पेपर्स डिस्कस कर ही रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली कॉम्पिटेंसी है आपकी ऑब्जर्वेशन। फिफ्थ क्लास तक आपने कई ईवीएस के एग्जाम दिए हैं, तो आप जानते हैं कि ईवीएस के एग्जाम में कुछ पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, जिनको आपको ऑब्जर्व करना है, ऑब्जर्व द पिक्चर एंड उस पर बेस्ड जो क्वेश्चन है उनको आंसर करना है, and answer the following question. तो ये आपकी पहली पिक्चर है। क्वेश्चन है विच प्लेस इज दिस, ये कौन सी जगह है। ऊपर फ्यूल लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको एक कार दिख रही है, ये पेट्रोल पंप है। पेट्रोलियम से रिलेटेड एक चैप्टर आपकी बुक में दिया हुआ है, इसलिए ये क्वेश्चन बना है। Next is what do you observe in the given picture. इस पिक्चर में आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये वाटर है नीचे, ये एक बोट जैसा है, ऊपर एक घर बना हुआ है, ये हाउस बोट है जो कि इंडिया में आपने पढ़ा था, श्रीनगर में मिलती है डल लेक में। Next is what is the house made of snow called. Snow का जो घर बना होता है ये हार्ड ब्लॉक्स का बनता है, ऐसे नहीं कि आप नॉर्मल जो बर्फ़ है उसका घर बना देंगे उसमें रहने लगेंगे, वो ऑब्वियसली मेल्ट हो जाएगी। सो हार्ड स्नो ब्लॉक्स का जो घर बना होता है इसे हम बोलते हैं igloo. Next, which natural calamity is this, ये कौन सी नेचुरल कैलामिटी है। इसमें ये आपको दिखाई दे रहा है एक स्लोपी पाथ है जिससे कि ऊपर से कुछ पत्थर गिर रहे हैं। सो जब मास मोमेंट होता है रॉक्स का एक सडन, अ, उसके साथ, सडन मोमेंट के साथ, उसे हम लैंडस्लाइड बोलते हैं, landslide. Next is what do you see in the picture. इस पिक्चर में आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये, ये इंस्ट्रूमेंट आपने डॉक्टर के पास देखा होगा, इसे स्टेथोस्कोप बोलते हैं, स्टेथोस्कोप, जिसको कि यूज़ किया जाता है आपकी, अ, जो हार्ट बीट है उसको सुनने के लिए। Next is what is the name of this personality, ये कौन है, इनको फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी हम लोग कहते हैं और ये हैं Bhimrao Ambedkar.
Doctor Bhimrao Ambedkar. Next, who is this? <laughs> She is a teacher. Okay, profession से रिलेटेड कोई चैप्टर होगा वहाँ पर इसके बारे में आपको बताया गया। Next is what are they doing? ये बच्चे क्या कर रहे हैं? They are playing football. Next, the tent of Changpas is called shelter so high से ये क्वेश्चन पेपर है। चंगपास एक ट्राइब है जो कि माउंटेन के काफ़ी हायर ऑल्टीट्यूड पर रहती है और उनका जो घर है उसे हम रेबो बोलते हैं, रेबो। नेक्स्ट, आइडेंटिफाई दिस इंस्ट्रूमेंट। ये कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? ये रिक्टर स्केल है, रिक्टर स्केल, जिससे कि आप लोग मेजर करते हैं कि जो अर्थक्वेक था वो कितने मैग्नीट्यूड का था। Next is write two names of each outdoor games. दो आउटडोर गेम्स के नाम लिखिए, hockey, cricket. Indoor game ludo, carrom. Next question is what is refinery? Refinery क्या है? वो उसी पेट्रोलियम वाले चैप्टर से। रिफाइनरी एक प्लेस है, अ प्लेस जहाँ पर कि वेयर रॉ मटेरियल जो है, रॉ मटेरियल जैसा कि वो अर्थ से आपने एक्सट्रैक्ट किया है वो रॉ उसमें है, उसको कन्वर्ट किया जाता है। Raw materials are converted into some valuable substances. Substances जैसा कि हमने देखा सब्सटेंसेस, पेट्रोलियम जब आप एक्सट्रैक्ट करते हैं तो वो बहुत ही स्मेली होता है, बहुत स्टिकी होता है, चिपचिपा होता है, बहुत जो है थिक होता है, ब्लैक इन कलर होता है। तो उसको बाद में रिफाइन किया जाता है, रिफाइनरी में भेजा जाता है, जहाँ उससे वेरियस प्रोडक्ट्स बनते हैं जैसे कि पेट्रोल एंड डीजल, बहुत सारे हीटिंग ऑयल्स जो हैं, वैक्स इनफैक्ट उसी से ही मिलता है। तो कई सारे बाई प्रोडक्ट्स आपने पढ़े भी हैं पेट्रोलियम के, तो उसमें जो वैल्यूएबल सब्सटेंसेस है वहाँ पर उसमें उसे कन्वर्ट किया जाता है। ओके, नेक्स्ट अब आते हैं सेकेंड जो आपकी कॉम्पिटेंसी है, identification. Choose the correct answer to fill in the blank. The air from our mouth is, आपके माउथ से जो एयर आती है वो कैसी होती है? वो वार्म होती है कंपैरेटिवली जो बाहर है। Excessive rain can lead to flood और फेमाइन। बहुत ज़्यादा जब बारिश होती है तो उससे फ्लड, बाढ़ आती है। फेमाइन बोलते हैं जब बहुत लंबे टाइम तक बारिश ना हो और फिर उसकी वजह से लैक ऑफ फूड हो जाता है, जिससे कई लोगों की, कई लोग अपनी जो लाइफ है उसको लॉस्ट कर देते हैं। Next is write true for correct statement and false for the wrong one. Cooperation is the strength of team, बिल्कुल ट्रू है।
ये आपने अक्रॉस द वॉल वाले चैप्टर में भी पढ़ा है, टीम के कुछ जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। Gandhi ji fought against untouchability, again true statement है। Next is what are natural calamities. Natural calamities, natural disasters हम लोग किसको बोलते हैं? ये कुछ ऐसे डिजास्टर्स हैं जिससे कि, uh, there is, uh, जो, uh, जिनका रिजल्ट होता है लॉस ऑफ लाइफ, इंजरी या फिर डैमेज टू प्रॉपर्टी, लेकिन ये ह्यूमन कंट्रोल के बाहर है, हम लोग इनको कंट्रोल नहीं कर सकते। सो आप लिखेंगे natural calamities are events that are that are outside the control of humans. अब इवेंट्स वो किस तरीके के होते हैं? They cause loss of life, injury, चोट लगती है लोगों को, कई लोग, अ, जो है in R Y, uh, they loss their lives और एंड डैमेज टू प्रॉपर्टी। कुछ एग्जाम्पल्स भी दे देंगे आप इसमें। For example earthquake, cyclone, flood, human being इसमें कुछ नहीं कर सकता, सुनामी, वोल्केनिक इरप्शन एटसेट्रा, और भी बहुत सारी हैं एटसेट्रा। लैंडस्लाइड हमने देखा, वो भी नेचुरल ही है, बस इनसे जो होने वाले नुकसान है उसको हम थोड़ा सा मिनिमाइज कर सकते हैं, that's all. Next is why does our heart beat faster after running a hundred metre race. अगर आप, अ, दौड़ते हैं थोड़ा सा तो उसके बाद आपकी हार्ट बीट जो है वो फास्टर हो जाती है। इसका क्या रीज़न है? जब आप एक्सरसाइज करते हैं या फिर जब आप रनिंग करते हैं तो उस टाइम पे आपकी जो मसल्स हैं दे नीड एक्स्ट्रा ऑक्सीजन, उन्हें एक्स्ट्रा ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, इसलिए आपका जो हार्ट है वो फास्टर पंप करना शुरू कर देता है। तो आपकी ब्रीदिंग भी आप देखिए, सांस आप जल्दी जल्दी लेते हैं एंड हार्ट बीट भी इंक्रीज हो जाती है। सो आप क्या लिखेंगे, uh, when we run our muscles need extra oxygen, so, uh, our heart starts pumping faster, faster. Okay. Next is, uh, जो कि, uh, which makes, uh, our pulse, जो हमारी पल्सेस हैं, हार्ट बीट जो है उसको फास्टर कर देते हैं। नेक्स्ट is दो डिफरेंसेस आपको लिखने हैं, write two differences, uh, between the houses, जो कि मुंबई और श्रीनगर में जो टाइप ऑफ हाउसेज हैं उनमें आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो दोनों की रूफ डिफरेंट है। मुंबई में जो हाउसेज होते हैं उनकी फ्लैट रूफ होती है और श्रीनगर में हमने देखा रूफ जो है वो स्लोपी होती है।
ताकि क्योंकि यहाँ पर जो स्नोफॉल स्नोफॉल होता है विंटर्स में, अगर स्नो ऊपर गिरती है तो वो स्लाइड होके नीचे आ जाए। उसके बाद यहाँ पर जो हाउसेज हैं वो ब्रिक, सीमेंट इन सब चीज़ों के बने होते हैं, पक्का हाउसेज ऑब्वियसली। और यहाँ पर जो हाउसेज है वो वुड के बनते हैं mostly, wooden houses. Okay, next two benefits you have to list जो कि स्पोर्ट्स खेलने से आपको होते हैं। सबसे पहले तो ऑब्वियसली फिजिकल हेल्थ आपकी अच्छी रहती है, देन मेंटल हेल्थ, उसके बाद लीडरशिप की क्वालिटी आप में आती है, इमोशन कंट्रोल, कई बार खेलते टाइम बीच में आपको इमोशन कंट्रोल, गुस्सा भी आता है but you have to control क्योंकि वो गेम का पार्ट है। टीम वर्क आप सीखते हैं, अच्छा दो ही लिखने हैं, okay. Time management, goal setting, ये सब चीज़ें। Next is write about their work. एक स्वीपर जो सफाई कर्मचारी है उनका क्या काम होता है? So they keep the place neat and clean, साफ सुथरा रखते हैं एक प्लेस को। सर्वेंट जो जिनके लिए भी वो काम कर रहे हैं, जो उनके master, they have to do some work, जो भी काम उनको दिया गया है, सो डू सम या फिर given work for their employer या फिर master. Write few lines about Changpa tribe. Changpa tribe जो शेल्टर सो हाई में आपने जिनके बारे में पढ़ा उनके बारे में आपको कुछ लाइन लिखने, फाइव मार्क का क्वेश्चन है। ओके, सो ये एक ट्राइब है जो कि माउंटेन रीजन में रहती है। It is a tribe living on mountains mountains they are always on move with their goats and sheeps. ये उनका अकेला ट्रेजर बताया गया है कि यही एक खजाना है उनके पास, उनकी जो गोट्स एंड शीप्स हैं, इन्हीं को लेके वो काफ़ी हायर ऑल्टीट्यूड पर जाते हैं ताकि जो गोट्स हैं उनमें जो फर आए वो फाइन क्वालिटी का हो। और आप जानते हैं इन्हीं के जो फर है उससे पश्मीना वुल बनती है जिसमें कि I think four to five sweater जितनी वार्मथ होती है। They get all they need, all that they need from their goats and sheep. From them क्या क्या चीज़ें उनको उनसे मिल जाती है? Milk, meat, skin for tent, obviously ये दोनों चीज़ें खाने पीने के लिए, टेंट के लिए इन्हीं से ही स्किन मिल जाती है, एंड Wool for coats and sweater. They graze their goats at higher altitude, higher altitude so that they grow softer, more and softer, softer hair. Fur. Okay. Uh, जो शीप्स एंड गोट्स हैं वही अकेला एक वो है चंगपाज का, and they live in cone shaped tents जिनको हम बोलते हैं, uh, कॉल्ड रेबो। और उसके बाद लेखा जहाँ पर वो अपनी शीप्स एंड गोट्स को रखते हैं, uh, they keep their sheeps and goats into a place जो कि एक्चुअली एक वॉल बना देते हैं बस चारों तरफ स्टोन्स की जो बनी होती है, called lekha. Okay, that's all I think, इतना काफ़ी है 5 मार्क में। चलिए आगे आते हैं। Fill in the blanks with hot और कोल्ड। इनमें से दोनों जो ब्लैंक्स है एक में हॉट और कोल्ड से आपको फिल करना है। Dash air is heavy and come down. कौन सी एयर है जो हैवी होती है और नीचे आ जाती है, कोल्ड एयर। और कौन सी एयर है जो लाइट होती है and it rises, rises, that is hot air. Next, what is seismology? Scientific study of, study of earthquake. Earth, uh, कैसे मतलब मूव करती है, जब आप अर्थ की मूवमेंट को स्टडी करते हैं, फिर study of, uh, the movement of earth surface, ये भी आप लिख सकते हैं। Study of movements of the earth's surface. Okay, which is the famous item made by fur और हेयर ऑफ गोट्स? गोट्स के हेयर से कौन-कौन से फेमस आइटम्स हैं जो बनते हैं? Shawls, uh, sweaters, scarves, Then coats और जितने भी क्लोथिंग आपको याद आए विंटर्स के वो सब आप लिख सकते हैं। What is the phone numbers of the following, इनके फ़ोन नंबर्स बताइए क्या है। Ambulance this is 102, police station 100 और एक और आपको पता होना चाहिए फायर ब्रिगेड का है 101। Next question 5, observe the picture and write which vehicle is run by fuel और रन विदाउट फ्यूल। कौन सा फ्यूल से रन करता है, कौन सा विदाउट। ये obviously man power without rickshaw जो है आपकी, एंड इसमें पेट्रोल यूज़ होता है, petrol diesel. So this is, ये क्या है, बस है, okay. So this is run on fuel, yes. Who were untouchables? Untouchables कौन थे जिनको बाद में गांधी जी ने हरिजन का नाम भी दिया था। हरि भगवान, जन मतलब लोग, यानी कि the people of God. So इन ये एक्चुअली उन लोगों को कहा जाता था people belonging to, to so called lower caste. Caste actually कुछ होती नहीं है, बट उस टाइम पे कि कास्ट में डिवाइडेड थे लोग, तो जो उसमें लोअर कास्ट के लोग थे उनको अनटचेबल्स बोला जाता था। Okay, next question is why do people in Leh collect dry fruits and vegetables. ये हमने देखा कि वहाँ के लोग समर्स में, गर्मियों में जितने भी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं उनको ड्राई कर लेते हैं ताकि वो विंटर्स में उनको यूज़ कर सके, क्योंकि विंटर्स वहाँ पर बर्फ़ बहुत ज़्यादा पड़ती है, तो हर सीज़न में फ्रूट्स और वेजिटेबल्स अवेलेबल नहीं होती, तो ड्राई करके रख लेते हैं ताकि तब उनको यूज़ कर सकें। सो लेह के लोग ड्राई फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स क्यों कलेक्ट करते हैं? Because fruits and, and vegetables are not available in winter season due to very low temperature. Leh में टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है, स्नोफॉल होता है, जिसकी वजह से फ्रूट्स और वेजिटेबल्स मिल नहीं पाते उन्हें। Next is why do we blow air. आप एयर ब्लो क्यों करते हैं, फूक क्यों मारते हैं बर्निंग फायर पर अगर कोई आग पास में जल रही है? ये ब्लो हॉट ब्लो कोल्ड से क्वेश्चन लिया गया है। तो अगर कोई आग धीमे धीमे जल रही है, आपने देखा होगा आप एयर ब्लो करते हो ताकि आसपास की जो एयर है वो उसकी तरफ शिफ्ट हो जाए। यहाँ पर मान लीजिए आग जल रही है, यहाँ पर आ जाएगा, उसको ऑक्सीजन की सप्लाई ज़्यादा मिलेगी, जिससे कि वो जो है और ज़्यादा उससे जलने लगे। So we blow on burning air to keep it burning, it burning by increasing the supply of air, supply of oxygen. आसपास की ऑक्सीजन को उसकी तरफ शिफ्ट कर देते हैं।
How can you fulfil your dreams आप अपने ड्रीम्स को कैसे फुलफिल कर सकते हैं? अब इसका आंसर बड़ा ही डिफरेंट हो सकता है सभी का। I think across the wall से लिया गया है ये क्वेश्चन। तो जिस चीज़ में आप, जो चीज़ आप अचीव करना चाहते हैं उसमें आप ऑब्वियसली बिलीव करेंगे। जैसे हमने वहाँ पर भी देखा कि माउंटेन क्लाइंबिंग में उसने, उससे पहले बहुत डर लग रहा था संगीता को, बट बाद में उसने उसको कंप्लीट कर लिया। So by believing that it is achievable. और भी कई सारे, I think ये उस चैप्टर से भी हो सकता है जहाँ पर कि वो जो गर्ल्स थी बास्केटबॉल खेलती थी, achievable. By working in team, by staying focused, general answers भी आप लोग लिख सकते हैं। Okay, next question is show the following places on map. Map में ये जगह आपको दिखानी है, अगेन मैप पुराना है ये। ओके, सबसे पहले है जम्मू एंड कश्मीर, ये है जे एंड के, ये ऊपर लद्दाख हो गया अभी। नेक्स्ट इज गुजरात, नीचे है Jammu and Kashmir, capital Srinagar. Gujarat capital Gandhinagar. Next Kerala, नीचे ये है केरला, कैपिटल तिरुवनंतपुरम। महाराष्ट्र, ये है Maharashtra, capital Mumbai. Next Madhya Pradesh, centre में मध्य प्रदेश, ये है कैपिटल भोपाल, कैपिटल भी ऑलमोस्ट सेंटर में ही है। ओके, जितने भी स्टेट्स हैं इंडिया के सभी आपको पता होनी चाहिए, सभी की कैपिटल्स भी पता होनी चाहिए, और साउथ के जो कुछ स्टेट्स हैं वहाँ पे जो डिफरेंट लैंग्वेजेस बोली जाती है वो भी पता होना चाहिए। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था आपका क्वेश्चन पेपर। होपफुली सभी को अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you so much for watching.